आज का हमारा टोपिक है गोपाल कृष्ण गोखले के आर्थिक विचार आज हम गोपाल कृष्ण गोखले के आर्थिक विचारों के बारे में चर्चा करेंगे गोखले भारत की आर्थिक दूर्दशा से अतेदिक दुखी थे रानाडे के निदेशन में उन्होंने आर्थिक पर्ष्णों का गहरा धिन किया था और वे इस निशकर्ष पर पहुंचे थे कि जब तक देश में व्यापक आर्थिक सुदारों का सुत्रपात नहीं किया जाता तब तक भारत की जनता की राजनेतिक आकांक्षाओं की कल्पना करना व्यर्थ है गोखले का आर्थिक द्रस्टिकोंड आर्थिक विचारधारों के पूर्वा ग्रहों से नहीं अपितु भारत की वास्तविक आर्थिक प्रिस्तितियों से प्रभावित हुआ था दादा भाई नोलोजी, राना डे, जीवी जोशी और सोमेद दत्य़ जैसे ततकाने अगर्नीय अर्ग सास्त्रियों से गोखले प्रबावी थे गोखले दादा भाई नौलोजी के इस मत्से सहमत थे कि ब्रिटिन शाषिन की नीतियों के कारण भारत से आर्थिक संसादनों का ब्रिटिन की और बाहरी बहाव हो रहा है वेली आयो के समक्ष अपनी शाक्षे और बंबई लेजिस्लेटिव कॉंसिल तथा सुप्रिम लेजिस्लेटिव कॉंसिल में अपने भाषन में उन्होंने भारत में आर्थिक सुदारों की मां को दररता से प्रस्तूत किया भारत के सैनिक वे में कमी का आगर है गुखली की यह माननेता थी कि ब्रिटिन सरकार द्वारा भारत में सेनिक विशे पर अत्य दिखवे किया जा रहा है जिसका बाहर भारतियों की जनता को वहन करना पड़ रहा है वेली आयो के समक्ष अपनी शाक्षव में उन्होंने ये बाज़ पस्थ वेक्त किया कि भारत में कुल राज्छस वे और सेनिक वे का अनूपात ये इस पस्ट करता है कि विश्व के दूसरे देशों की तुलना में भारत में सेनिक मामलों पर आवशकता से अधिक वे किया जा रहा था उन्होंने इस बात पर आपती की की शान्ति काल में भी भारत में भारी बरकम सेना का निवान किया जा रहा था उन्होंने सुजाव दिया कि सेनिक वे में कमी के लिए भारत में रिजर्व सेना की विवस्ता की जा सकती थी जिसे आकरमनिया युद की समय काम में लिया जा सके तता शानती काल में भारी संख्या में सेना का निवानने करना पड़े उन्होंने भारती सेना की भारती करण को भी उप्वियोगी माना उनके अनुसार इसमे एक और सेनिक वे में कमी होगी कीविए सरकार अंग्रेजी अधीकार को दिये जाने वाली भारी भरकम वेतन और भतों के बहुत से मुक्थ हो जाएगी वहीं दूसरी और इससे सिक्षित भारते यूकों को सेना में अधिकारियों की रूप में भरती त्वारा रोजगार के व्यापत अफसर प्राप्त होंगे उन्होंने ये अगरे किया कि भारत की सेना का उप्योग वास्तवी काकरमनिया यूद की स्थितियों को छोड़ कर भारत की सीमाओं से बाहर नहीं किया जाएं उन्होंने इस बात पर गंबीर आपती की कि भारती जन्ता के हित्तों के मुल्ले पर भारती सेना का उपयोग ब्रिटिस आमराज्य के विस्तारवादी उद्देशों की पूर्ती के लिए किया जा रहा था उन्होंने आगरे कि ये भारत की सेनाओं का उप्योग भारत की सीमाओं से बार किया जाए तो ऐसे सैनिक अभियानों का वे बिटिस की सरकार दोरा उठाया जाना चाहिए जनता पर करों के बोज को कम करने का आगरे गोखले भारती जनता पर बेटिस राशन के अधीन करों के बोज़ से बहुत दुखी थे इंपरियल लेजिस्क्लेटिव कॉंसिल में उन्होंने सरकार की कर नितिकी कड़िया लोचना की 1902 में अपने बज़ट बाशन में उन्होंने कॉंसिल के वित सची द्वारा पस्तूत किये गए बज़ट में दिखाए गए अधी सेश को अतेदिक आपती जनक माना और दरड शब्दों में कहा कि अधी सेश भारती जनता के प्रती धोरा अन्याय था इसमें एक और ये विक्त हो रहा था कि जनता पर करों का आवशकता से अधिक भार डाला जा रहा था जबकि वे पहले से ही अन्यक प्रकार के कष्ट और आर्थिक विपंता से गरस थे दूसरे वो सरकार दोरा अरजित आएका अधिकान सिस्था जनता के लिए कल्यान कारी गतिवीदियो में वे करने की अप्रेक्षा सरकारी तंतर और सेना को चलाने में वे किया जा रहा था उन्हें जन्ता परकरों का भारी बोज लादने और इस परकार जन्ता के कष्टों में वरदी करने को सरकार के नकारात में कविती दरस्टी कौन का एक उधारण माना कर विवस्ता में सुधार के लिए गोखले ने अनेक सुझाव दिये जैसे अकाल के समय भूर आज़स के माफी आएकर से मुक्ति की सीमा में वरदी सूती कप्रों के उत बादन पर बाकारी डूटी की समापती तदा नमक पर दर की दरों में कमी आदी मुक्त व्यपार की निती के प्रति संचे अपने उधारवादी आगरख के बावजूदू गोखले आर्थिक छेतर में राज़े की ऐस्तेप शेकारी निती के समर्थख नहीं थे मुक्त व्यापार की निती को भारत में लागू किये जाने के गंबीर व्यवारिक दुश्परियनामों से अउगत थे वह यह मानते थे कि मुक्त व्यापार अन्ने उधारवादी मुले था ता मानो मात्र के प्रति बातुर्ट की भावना स्वतंतरता आदी जैसे पवित्र नहीं थे जिसे की सारभोमिक रूप से लागू किया जाना उचित हो उनका मत्था कि हर देश के सम्मन्द में मुक्त व्याफ़ार की निती को लागू करना स्वेधान्तिक द्रस्टी से तब ही उचित हो सकता था जिबकि दुनिया के प्रतिक देश में उद्योगी करन के लिए आदाहर भूड़ाचे का निर्मार कर लिया गया हो उनकी दर्मानने ता थी कि जब तक किसी देश के आर्थिक विकास की नियुन्तम अवस्ता प्राप्त नहीं कर ली जाती तब तक उसे मुक्त व्याफ़ार की प्रतियोगी तामे दखेल देना किसी भी प्रकार नयाए सम्मत नहीं था उन्होंने भारत में इस इंडिया कंपनी के आगमन तथा मुक्त व्याफ़ार की निती के भारत की आर्थिक इस्तिती पर कड़े विनाशकारी प्रिनामों पर ध्यान आकष्ट करते हुए कहा कंपनी द्वारा जान बूज कर जनता के उद्योगों को नेस्ट किया गया तथा विदेशी उत्पादनों के लिए बाजार तियार किया गया कंपनी की स्वार्थ आर्थिक निती के गंबीर दुष पर नाम भारत के जनता को बुगतने पड़े इस इंडिया कंपनी की निती का लक्ष ये था कि भारत को केवल कच्चे माल का उत्पादन करने वाला करसी प्रदान देश बना दिया जाए तथा कच्चे माल से वस्तों का उत्पादन करने के लिए यहां कार खाने स्तापित नहीं होने दिये जाए इंग्लेंड ने हम पर मुक्त व्यापार की निती थोब दी तथा भारत की अनोध्योगित अर्थव्वेवस्ता की विश्व के उध्योगित देशों से नियंतरण ही इन प्रत्योगिता के दौर खोल दी मुक्त व्यापार की नितिके कारम भारत में लहू वा कुटिल उद्योगों तता उत्पादन माल को विदेशों में बड़े कारखानों दोराते यार माल से प्रतियोगी ता करनी पड़ी प्रेणाम सोरुप कुटिल वा लहू उद्योग नस्ट हो गए तता इन में लगी हुए लोग या तो बेरोजगार हो गए या उन्हें क्रशी पर पूर्ण तैनिर बर हो जाना पड़ा गोखले के अनुसार इस निती का और अधिक विनाशकारी पक्षिये था कि भारत में उद्योगी क्विकास वे पूंजी निवेश के कोई प्रेतन नहीं किये गए तता नहीं तक्निकी वे उद्योगी क्षिशा का प्रसार करने के लिए कोई कारे किया गया प्रेणाम ये हुआ कि यूरोप में हुई उद्योगी क्रांती का ड़न तो भारती एर्थ वेवस्ता को लहू द्योगों या ग्रामी दस्तकारी या सिल्प के विनाशके रूप में बुगतना पड़ा किन्तो उद्योगी क्रण के लाबो तथा उद्योगों का विस्तार उद्योगी क्रोजगार में व्रदी आधी से भी भारत को वंचित किया गया गोखले की माननेता थी कि सरकार दुआरा भारत में उद्योगी करण के लिए वातावरन बनाना थता भारते पुंजी, कोशल वे तक्निकी के विकास को प्रोसान देते तो भारत की आर्थिक प्रगर्थी का मार्क प्रेस्ट होता तता भारत की निर्दंता, बेरोजगारी, वरक्रशी, परपून, निर्बरता, आदी समझाओं का समाधान हो पाता गोखले ने भारती उद्योगों को प्रोसान देने के लिए सरक्षन की सहत तरक और विवेक समझ ही ती अपना ये जाने पर बल दिया उने ने इस पस्ट किया कि सरक्षन निती को प्रेप्त सतरक्ता और सकारात्मक दरस्टी को उनके बिना भारत में अपना आया जाना उचित नहीं था गोखली की मानेते थे कि भारते उद्धुगों को ऐसे सरक्षन के आवशकता थी जो पनप रहे भारते उद्धुगों को यूरोबी उद्धुगों के साथ एनि अन्दित परती होगी तासे तु बचाए किंटु एकादी कारी परवर्थी और आर्थिक सादनों के केंद्री कर उनों ही सिद्धानतों के नतारात्म पक्ष निराकरण पर कर दिये जाने चाहिए। ग्रामीन रिणु ग्रेक्रस्तता की पृत्ते चिंता गोखले बहर ग्रामीन विशेश्शक के प्रेच्टता से बनना कर रही थी। वे क्रिशिक के छेत्र में उत्पाधन की तकनीकी में सुधार उत्पाधन के समुच्चित सादनों को अपलप्ट कराने तटा वीपंड के स्थरप्रकरशिकों की हितों का सरक्षिन करने के संदम में राज किये हस्तेश्यव को उचित मानते थे वे इस तत्य से अवगत थे कि क्रशिक और ग्रामीनों को अपनी क्रशिता और अन्य आवशकताओं की पूर्ती के लिए महाजनों से अत्वा अन्य विक्तिकत स्रोतों से रिन लेना पड़ता था जो वे अपनी भूमी या अन्य संसादनों को गिरवी रखकर ही प्राप्त करते थे ग्रामीन रिन ग्रस्तता के समाधान के ले सरकार दोरा किसानों से भूमी को गिरवी रखवाने का अधिकार छीनने वाली लेन्ड एली नी एशन बिल को गोखले ने एक नकारात में कदम बताया और उसका कड़ा विरूद किया गोखले का सुजाव था कि सहय कारी साखा, समीती की स्ताफना के माध्यम से ग्रामीन और कश्रिकों को विति rap सुवीदाएं प्रैदान करने की संस्तागत विवस्ता की जाने जीए भारत में रीलों के विस्तार को प्रात्मिक्ता देने का विरूद गोकले भारत में बिटी सरकार दोरा रेलो के विस्तार पर किये जाने वाले भारी वे के विरूदी थे वेली आयो के समक्ष साक्ष देते हुए जो गोखले का ध्यान आयो के एक सदर से ने इस ओर दिलाया की बिटिन सरकार ने भारत मेरे इलों का प्रसार करने भारत के लिए एक सुद्रूर उद्योगी आधार तयार किया है तब गोखले ने बिए संकोच के उत्तर दिया कि ऐसा करने में बिटिन सरकार का मत्ते भारत के उद्योगी की विकास का मार्क खोलना ने अपितु भारत के प्रसार्शन पर अपने पकड़ मजबूत बनाना और बिटिस उद्योगी कीतों को प्रौसान देना है गोखले के सालोचना का अर्थ ये नहीं था कि वे भारत में रेल के विकास के बिलकुल विरूद थे वे के वल इस और संके दे रहे थे कि उस समय रेल के विकास को प्रात्मिक्ता दिया जाना उचित नहीं था गोखले के विरूद थे कि बेटिस सरकार के जनता के लिए एक कनल्यान कारी गत्विदियों में धन वे करने तता भारती उद्योगों को सरक्षन प्रात्मिक्ता देने की अपेक्षा अपने हितों की पूरती के लेए लेल के इस तार पर, भारी धन नका वेक कर रही थी गोगले के अर्थिक वीचारों का सार इस रूप में विक्त किया जा सकता कि वै भारत को प्रशी, प्रदान, अर्थिष्टावाले देश की तुन्ना में एक उड्योगी देश के रूप में विक्सित करना चाते थी वे उद्योगी करन की ऐसी प्रिक्रिया को अपनाना चाथे थे जिसे आम जनता के हित्तों की अधिकादिक पूर्टी हूँ तता भारती संसाधन विदेश में निश्क्रे होने के अपेक्षा भारती जनता के रोजगार में वरदी आत्म निर्बरता वै आत्म समान का साधन बने गोखले भारत में करशिकों भी सुद्रड आधार प्रदान करने के पक्ष में थे तता इस दरस्टी से वे करशिकों की समयशाओं के समाधान के लिए राज के सरेक्शन की नीती और संस्तागत समर्थन की आवशकता से सहमत थे वे सरकार की राजजस नीती को जन कल्यानकारी सोरू प्रेदान करने के प्रबल पक्ष समर्थक थे उनका दरड आग रहता कि प्रशासने और सेनिक वे में कटोती करके जनता पर भारी बरकर बोच को कम किया जाना चाहिए तता करो से राज्ये को जो आई प्राप्त होती है उसका अधिक अधिक उप्योग जन कल्यान की गति वीदियो में किया जाना चाहिए आज के लिए इतना ही धन्यवाद